दोस्तों, आज हम बात करेंगे narayan churna के बारे में, जो कि पेट से जुड़ी कई समस्याओं में काफी फायदेमंद होता है। जैसे कि देखिए, अगर आपको कब्ज की समस्या होती है, constipation की शिकायत है, पेट जो है वो अच्छे तरीके से साफ है वो नहीं होता, या फिर इसके अलावा अगर आपको भूख नहीं लगती, खाने का मन नहीं करता, खाने की इच्छा सी नहीं करती, या पेट फूलता है, या गैस की प्रॉब्लम है, या आप जो खाना खाते हैं वो अच्छे तरीके से नहीं पचता, इनडाइजेशन की प्रॉब्लम है, तो उस कंडीशन में काफी बढ़िया काम करता है narayan churna. आप इसका इस्तेमाल है वो कर सकते हैं। इसके अलावा पेट में जलन होती है अगर, या खाना खाने के बाद काफी डकार आती है, खट्टी डकारें आती हैं, या पेट दर्द, सीने में जलन होती है, तो उसमें भी काफी अच्छा है। दोस्तों, इसके अलावा अगर आपको पाइल्स की समस्या है, बवासीर है, फिस्टुला है, भगंदर है, तो उस कंडीशन में भी काफी बढ़िया काम करता है। आप इसको जो है ले सकते हैं। इसके अलावा ये जो है अस्थमा, क्रॉनिक कफ, उसमें भी फायदेमंद है। रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए भी अच्छा है। इसके अलावा अगर आपके पेट में कीड़े हैं तो पेट के कीड़ों को मारने का काम भी करता है। यानी दोस्तों ओवरऑल बात करूं तो ये मेनली पेट से संबंधित रोगों के ऊपर जो है काफी बढ़िया काम करता है। खास तौर से अगर आपको constipation की समस्या है, इनडाइजेशन की प्रॉब्लम है, इस प्रकार की समस्या है, तो उसमें काफी बढ़िया काम करता है narayan churna. आप इसका इस्तेमाल करके इसके भरपूर फायदे हैं वो ले सकते हैं। दोस्तों, ये प्रोडक्ट इसलिए इतना ज्यादा फायदेमंद है क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे इंपोर्टेंट इंग्रेडिएंट्स है वो शामिल किए गए हैं, जैसे त्रिफला, दंतीमूल, पांच तरह के नमक, इंद्रायण, सौंठ, पीपल आदि कई महत्वपूर्ण इंग्रेडिएंट्स से जो है इसे बनाया गया है, जिस कारण ये एक बेहतरीन औषधि बनके तैयार होती है। दोस्तों, अगर बात करें इसके डोज की, यानी कि आपको इसे कैसे लेना होता है, तो देखिए तीन से छह ग्राम आप इसे जो है ले सकते हैं और आप इसे जो है एक दिन में दो बार तक है वो ले सकते हैं। दोस्तों, आप इसे गुनगुने पानी के साथ है वो ले सकते हैं। दोस्तों देखिए, यहां मैं आपसे कहना चाहूंगा कि पहले आप इसको जो है एक बार लेकर देखिए, अगर एक बार से फायदा नहीं मिलता है तो फिर आप इसको दो बार तक कुछ इस प्रकार लेकर देख सकते हैं। इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन अगर बात करें बच्चों की और प्रेग्नेंट महिलाओं की तो वे इसे ना लें और अधिक जानकारी के लिए डॉक्टर से जरूर सलाह लें। साइड इफेक्ट की बात करें तो इसका ऐसा कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन ओवरडोज ना करें। और इसके अलावा जिनका बीपी जो है हाई रहता है वे इसको ना लें। तो दोस्तों, ये थी narayan churna के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.